वेलकम टू दिशा क्लासेज, दिशा क्लासेज में आपका स्वागत है, अभी अभी एक 29 सितंबर को हर्याना सरकार का एक पत्तर जारी हुआ है, जो H-Tat और C-Tat की वैलिडिटी को लेके है, H-Tat जो हर्याना टीचर इलिजिबिलिटी टेस्ट और C-Tat जो सेंटर टीचर इलि सेंटिफिकेशन ओफ C-Tat शैल भी कंसिडर इक्विलेंट टू दा H-Tat या H-Tat फूर आल इंटेंट परपज ओफ पी आर्टी एंड टीजिटी तो यानि जो पी आर्टी प्राइमरी टीचर हैं एक से पांच और TGT जो ट्रेंट गजवेट टीचर हैं 6-8 उनमें अब C-Tat B-H-Tat के इक्विल वैलिड होगा अब इसका असर क्या पड़ेगा इसका असर के लिए मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूँ C-Tat 2019 की बात करें तो लगग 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 18,000,000,000 बच्चे अपियर हुए थे 3,52,000,000 बच्चे पास हुए यानि 17% बच्चे के करीब पास हुए PRT में और 15% बच्चे पास हुए थे TGT में यह लाखों में संख्या है 18,000,000 वहीं अगर हम H-Tat की बात करें H-Tat 2020 की अगर मैं आपके साथ बात करूँ तो H-Tat 20 का मतलब होगा कि यहां 2,37,806 बच्चे अपियर हुए थे जिन में से 4,706 PRT मतलब 7.04% लोग PRT के क्वालिफाइं कर पाए 4,934 बच्चे थे यानि 5.15 परतीशत यह TGT यह इसके लिए क्वालिफाइं कर पाए और 4.07 यह PGT तो एक चीज़ तो यह दियान रखें यह सिरफ PRT और TGT के लिए है क्योंकि PGT का H-Tat होता है, C-Tat PGT का होता ही नहीं है तो इसलिए अब 18,00,000 बच्चे 2019 में अपियर हुए थे C-Tat 2021 जो जनवर 21 में हुआ इसमें 22,00,000 अपियर हुए यानि तक्रीबन तक्रीबन तीन लाख यहां है तो तीन से चार लाख के करीब बच्चे यहां qualify कर गए, यानि यह साथ लाख बच्चे इन दो सालों में पिछले सालों कभी हैं क्योंकि यह साथ साल के लिए valid है तो यह जो साथ सालों में तकरीबन तकरीबन दस लाग के करीब बच्चे हैं यह अब अर्याना में होने वाली अगली PRT और TGT की परिक्षा में बैठेंगे और यहां के विद्यार्थियों को कम्पिटिशन उपलब्द कराएंगे कम्पिटिशन देंगे तो यह बहुत बड़ा चेंज है अर्याना के बच्चों के लिए जिनका एच्टेट क्वालिफाई नहीं हो रहा था उसमें इनको रिलीफ भी मिलेगा कि वो सीटेट क्योंकि सब्सक्राइब करें चैनल से जुड़े धन्यवाद